हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं बेटा। एक्सरसाइज 8.4 का क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं। स्टेटमेंट क्या है यहाँ पे, इवेलुएट करना है sine square 63 plus sine square 27 upon cos square 17 plus cos square 73। तो यहाँ पे स्टेटमेंट देखेंगे हम हमारी क्या है, sine square 63 plus sine square 27 upon में कोस स्क्वायर 17 प्लस में कोस स्क्वायर 73। ये क्वेश्चन हमें गिवन है। तो इस क्वेश्चन को करने के लिए क्या करेंगे हम, सबसे पहले हमें एक रिलेशन पता है बेटा, sine square theta plus cos square theta is equal to किसके होता है, वन के। अगर हम यहाँ पे एक किसी साइन को कोस में चेंज कर ले और नीचे कोस को साइन में चेंज कर ले तो हमारा क्वेश्चन जो है वो इजीली हो पाएगा। तो यहाँ पे क्या करते हैं, इसको चेंज करते हैं हम। इसको क्या लिख सकते हैं हम, साइन 90 माइनस 27, इस कंप्लीट का स्क्वायर लिख सकता हूँ मैं, क्योंकि 90 माइनस 27 कितना हो जाएगा, 63, और साइन का square as it is plus sine square 27 degree upon में सेम एज it is यहाँ पे चेंज कर लेता हूँ। यहाँ पे क्या है, cos of 90 minus 73, क्योंकि 90 माइनस 73 क्या आ जाएगा, 17, इसका square plus cos square 73 degree. इसको देखते हैं अब 90 आ गया तो क्या होगा, साइन किस में चेंज हो जाता है बेटा, कोस में चेंज हो जाता है, तो कोस 27, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, cos square 27 degree plus में क्या है, साइन स्क्वायर 27 डिग्री अपॉन में नीचे भी क्या हो जाएगा, कोस 90 है, 90 आते ही कोस किस में चेंज हो जाएगा, साइन में, तो साइन स्क्वायर 73 डिग्री प्लस में कोस स्क्वायर 73 डिग्री। अब बेटा देखेंगे यहाँ पे 27 डिग्री है, यहाँ पे भी 27 है, तो sine square theta plus cos square theta equal to किसके होता है, वन के। तो ये वैल्यू जो होगी वो क्या आ जाएगी, वन अपॉन में नीचे भी क्या है, एंगल जो है 73 73 है, तो ये वैल्यू भी क्या हो जाएगी, वन। तो वन से वन कैंसिल आउट, तो वैल्यू जो आ गई वो क्या आ गई, रिजल्ट जो आ गया हमारा वन आ गया। I hope आपको फर्स्ट पार्ट अच्छे से क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट देखते हैं अपना सेकंड पार्ट। सेकंड पार्ट में स्टेटमेंट क्या गिवन है बेटा, sine 25 degree cos 65 degree plus cos 25 degree और साइन 65 डिग्री। तो यहाँ पे क्या करेंगे हम, इस साइन को कोस में चेंज कर लेंगे, इस कोस को साइन में चेंज कर लेंगे। कैसे चेंज करेंगे देखेंगे, या फिर इस कोस को साइन में कर लो या फिर इस साइन को कोस में कर लो, किसी को भी चेंज कर सकते हैं आप। जैसे यहाँ पे क्या है हमारा sine twenty five as it is रख लिया, इसको क्या लिख सकता हूँ मैं, cos of ninety minus twenty five, क्योंकि 90 माइनस 25 किसके होगा, 65 के, प्लस यहाँ पे क्या करेंगे कोस 25 को एज इट इज रख लिया, साइन को क्या लिख सकता हूँ मैं, साइन 90 माइनस 25, क्योंकि 90 माइनस 25 इक्वल टू 65। अब बेटा यहाँ पे देखेंगे sine 25 as it is, cos 90 minus theta, 90 आ गया तो कोस किस में चेंज हो जाएगा, साइन में, साइन और ये angle as it is, plus यहाँ पे क्या आ जाएगा कोस 25 इंटू में साइन 90 माइनस थीटा है, 90 आ गया, 90 पे क्या होगा साइन कोस में चेंज हो जाएगा तो कोस और ये एंगल एज इट इज। यहाँ पे क्या होगा sine 25 into sine 25 क्या आ गया साइन स्क्वेयर 25 प्लस यहाँ पे कोस इंटू कोस क्या हो जाएगा बेटा cos square 25। Same identity use करेंगे जो हमने फर्स्ट क्वेश्चन में यूज की थी। अब यहाँ पे दोनों एंगल्स क्या हैं, सेम है, sine square plus cos square है, तो ये दोनों की वैल्यू जो आ जाएगी वो क्या आ जाएगी 1। This is the answer. तो इस तरीके से हम अपने क्वेश्चंस को सोल्व कर सकते हैं। कहीं पे कोई प्रॉब्लम हो तो बेटा मुझे कमेंट कीजिए, अदरवाइज इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 4 देखते हैं अपना। क्वेश्चन नंबर 4 देखते हैं। यहाँ पे क्या कहा गया है बेटा, choose the correct option and justify your choice. यहाँ पे क्या है, ऑप्शन वाले क्वेश्चन है हमारे पास एमसीक्यू। तो यहाँ पे क्या है, चार ऑप्शन गिवन है, उनमें से एक करेक्ट ऑप्शन चूज करना है और आपको बताना है कि वो आपने आंसर जो चूज किया है वो कैसे किया है और क्यों किया है। तो बेटा इन क्वेश्चंस को आप ओनली एमसीक्यू सोच के मत कीजिए, क्योंकि आपके एग्जाम्स में डायरेक्ट आपका ये क्वेश्चन भी आ जाता है। जैसे nine square nine secant square A minus nine tan square A, इसको इवेल्युएट करना बोल देता है, ऑप्शन ना दे, आपको सीधा सोल्व करना दे दे। तो इन चारों पार्ट्स में से कोई भी आपका क्वेश्चन आ जाता है, मोस्टली देखा है मैंने एक आध कोई पार्ट वो आपके एग्जाम्स में पूछ लेता है। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन जो है फर्स्ट पार्ट देखते हैं अपना। सबसे पहले क्या है, nine secant square A minus nine tan square A, ये क्वेश्चन है हमारे पास। तो यहाँ पे क्या करेंगे बेटा, 9 को यहाँ से क्या कर सकते हैं हम, कॉमन आउट कर सकते हैं। तो 9 को हमने कॉमन ले लिया तो अंदर क्या आ गया हमारे पास, secant square A minus tan square A, ये आ गया हमारे पास। अब इसके आगे क्या करें, अब करना क्या है बेटा, यहाँ पे सीकेंट स्क्वायर ए और टेन स्क्वायर ए के बीच में हमारा एक रिलेशन होता है। क्या होता है यहाँ पे, secant square A is equal to क्या होता है बेटा, 1 प्लस टेन स्क्वायर ए, ये फॉर्मूला हमने पढ़ा है। टेन स्क्वायर ए को लेफ्ट हैंड साइड लेके आएंगे तो क्या आएगा, secant square A minus tan square A is equal to किसके है, वन के। तो यहाँ पे secant square A minus tan square A को क्या पुट कर सकते हैं हम, वन। तो यहाँ पे पुट कर देंगे तो नाइन इंटू वन, तो यहाँ पे नाइन इंटू वन करेंगे तो आंसर जो आ गया वो क्या आ गया हमारा, नाइन। तो ऑप्शन जो है वो बी करेक्ट हो जाएगा हमारा, B is correct. I hope ये क्वेश्चन आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। सेकंड पार्ट देखते हैं हमारा। सेकंड पार्ट के अंदर क्या गिवन है, one plus tan theta plus secant theta into one plus cot theta minus cosecant theta. इसको इवेल्युएट करना है और अपना आंसर देखना है कि क्या आंसर आएगा। बेटा मैं आपको ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन या ट्रिग्नोमेट्रिक क्वेश्चन करने का एक ट्रिक बताता हूँ। आपको कोई भी क्रैमिंग नहीं करनी है कि इस क्वेश्चन में क्या करना है, इसमें क्या करना है। ध्यान से सुने, जो भी हमारे ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है ना, साइन और कोस को छोड़ के टेन मिल जाए, कोट मिल जाए, कोसिकेंट मिल जाए और सीकेंट मिल जाए, उनको सिंप्लीफाई कर दो। सिंप्लीफाई मीन्स टेन हो तो उसको साइन बाई कोस की फॉर्म में लिख दो, कोट हो तो उसको लिख दो कोस बाय साइन, सीकेंट हो तो वन बाय कोस और कोसिकेंट हो तो वन बाय साइन। तब उसको सिंप्लीफाई करें। मोस्टली 80-90% क्वेश्चन में यही ट्रिक होती है और इसी तरीके से आपके क्वेश्चन सोल्व हो जाते हैं। देखेंगे अब यहाँ पे टेन, सीकेंट, कोट और कोसिकेंट है, तो इसको मैं बस जो मैंने बोला है उसी से सिंप्लीफाई करने की ट्राई करता हूँ। यहाँ पे क्या है, वन प्लस टेन थीटा को क्या बोला है मैंने, sine theta by cos theta, यही होता है, प्लस सीकेंट को क्या कर देंगे, वन बाय कोस थीटा, क्योंकि सीकेंट जो होता है वो कोस थीटा का रिवर्स होता है, इसके अपॉन में वन मान लिया। यहाँ पे क्या करेंगे, वन प्लस कोट थीटा को क्या करेंगे, cos theta by sine theta minus cosecant को क्या करेंगे, वन बाय साइन थीटा। ठीक है, अब यहाँ पे एलसीएम लेते हैं। यहाँ पे एलसीएम जो आ गया वो क्या आ गया हमारा, कोस थीटा। कोस थीटा को वन से डिवाइड किया कोस थीटा, वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे क्या आ गया, cos theta plus cos theta से कोस थीटा को डिवाइड किया तो क्या आ गया, वन, वन की मल्टीप्लाई साइन थीटा से की तो साइन थीटा, प्लस यहाँ पे कोस थीटा से कोस थीटा को डिवाइड किया वन, वन की मल्टीप्लाई वन से तो वन, ये आ गया हमारे पास इसका solution. नेक्स्ट देखते हैं, इसमें जो आएगा एलसीएम वो क्या आ गया, साइन थीटा, साइन थीटा को वन से डिवाइड किया साइन थीटा और वन से मल्टीप्लाई किया तो यहाँ पे आ गया साइन थीटा, प्लस यहाँ पे आ जाएगा हमारा कोस थीटा, साइन थीटा से साइन थीटा को डिवाइड किया तो यहाँ पे क्या आ गया वन, ये आ गया हमारे पास। अब यहाँ पे बेटा देखेंगे जो cos theta plus sine theta है उसको ब्रैकेट के अंदर ले लेंगे, यहाँ पे भी साइन थीटा और कोस थीटा को ब्रैकेट के अंदर। अब ए प्लस बी और ए माइनस बी, ये आपको आइडेंटिटी पता है क्या होती है, A square minus B square के, क्योंकि दोनों मल्टीप्लाई में है। यहाँ पे क्या है sine theta plus cos theta, यहाँ भी sine theta plus cos theta, तो इसको क्या लिख सकते हैं हम, sine theta plus cos theta का स्क्वायर, और यहाँ पे क्या आ जाएगा माइनस वन का स्क्वायर, और अपॉन में क्या आ जाएगा बेटा, साइन थीटा और कोस थीटा की मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा साइन थीटा और कोस थीटा। I hope यहाँ तक आपको अच्छे से क्लियर होगा। अब बेटा देखते हैं यहाँ पे ए प्लस बी का होल स्क्वायर आइडेंटिटी ओपन कर लेंगे। आपको पता है ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, A square plus B square plus two A B. तो यहाँ पे ओपन करते हैं बेटा, साइन थीटा का स्क्वायर करेंगे तो क्या आ जाएगा, sine square theta plus cos theta का स्क्वायर करेंगे तो cos square theta plus two sine theta cos theta और माइनस वन का स्क्वायर वन, अपॉन में क्या आ जाएगा यहाँ पे साइन थीटा कोस थीटा। ठीक है, अब साइन स्क्वायर थीटा और कोस स्क्वायर थीटा क्या होता है हमारा, sine square theta plus cos square theta one के इक्वल होता है, तो इसको सोल्व करेंगे तो क्या आ जाएगा वन प्लस में two sine theta cos theta minus one upon में sine theta cos theta, one से वन कैंसिल आउट, तो यहाँ पे साइन थीटा कोस थीटा से sine theta cos theta cancel out, तो हमारा जो आंसर आ गया वो क्या आ गया टू। अब टू ऑप्शन देख लेंगे हमारा कौन सा है, सी ऑप्शन है, तो C is the correct, C is correct. I hope ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ आ गया होगा कि मैंने आपको बताया था कि जहाँ पे भी टेन सीकेंट कोट्स कोसिकेंट मिल जाए उनको सिंप्लीफाई फॉर्म में लिख दो। टेन को साइन बाई कोस, सीकेंट को वन बाई कोस, कोट को कोस बाई साइन और कोसिकेंट को वन बाई साइन, और सिंप्लीफाई कर देंगे एलसीएम वगैरह लेके। जहाँ पे जो फॉर्मूला हमारा बन रहा हो वो फॉर्मूला हम यहाँ पे पुट कर लेते हैं। चलिए थर्ड क्वेश्चन देखते हैं अपना। थर्ड पार्ट में क्या स्टेटमेंट गिवन है वो देखते हैं। Secant A plus tan A into one minus sine A, ये क्वेश्चन गिवन है हमें। तो यहाँ पे क्या करना है बेटा, मैंने अभी बताया था सीकेंट हो तो उसको क्या कर लेंगे, सीकेंट किसका रिवर्स होता है one by cos, cos A plus tan A किसका रिवर्स होता है sine A by cos A into one minus sine A है, इसको तो हम चेंज कर ही नहीं सकते, ना कोई फॉर्मूला है हमारे माइंड में, तो वन माइनस साइन ए को एज it is रख लेंगे। यहाँ पे देखते हैं बेटा इसका एलसीएम लेंगे, एलसीएम कितना आ गया कोस ए, कोस ए को कोस ए से डिवाइड किया तो क्या आ गया हमारा वन, प्लस कोस से कोस को डिवाइड किया तो वन, यहाँ पे क्या आ गया sine A as it is.
अंदर क्या आ गया हमारा one minus sine A. I hope ये चीज़ आपको क्लियर है यहाँ पे। अब बेटा देखते हैं यहाँ पे one plus sine A one minus sine A, A plus B A minus B. अभी पिछले क्वेश्चन में बताया था मैंने आइडेंटिटी क्या होती है, A square minus B square. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, साथ में लिख देता हूँ मैं एक बार फिर आपके पास, A plus B A minus B किसके इक्वल होती है, A square minus B square के। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, वन का square minus sine square A upon में कोस ए। अब one minus sine square A किसके इक्वल होता है, sine square A plus cos square A is equal to किसके होता है बेटा, वन के। हमें चाहिए one minus sine square A, तो साइन स्क्वायर ए को उस तरफ ले जाएंगे तो cos square A is equal to क्या आ गया, one minus sine square A. तो one minus sine square A की जगह हम क्या पुट कर सकते हैं, कोस स्क्वायर ए। तो यहाँ पे पुट कर देंगे cos square A by cos A, एक कोस ए कैंसिल, तो हमारा जो आंसर आ गया वो क्या आ गया, कोस ए। तो ऑप्शन देख लेंगे हमारा कौन सा है, डी ऑप्शन जो है वो क्या हो जाएगा, D is correct. I hope ये आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा किस तरीके से सिंप्लीफाई करने हैं। अगर बेटा आपको अच्छे से क्वेश्चन समझ आते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर ज़रूर करें बेटा अपने फ्रेंड्स के साथ, और अच्छे से कमेंट करें। नेक्स्ट देखते हैं अपना फोर्थ क्वेश्चन जो है, फोर्थ स्टेटमेंट क्या गिवन है, one plus tan square A upon में one plus cot square A. अब इसको सिंप्लीफाई करते हैं बेटा, यहाँ पे देखेंगे टेन और कोट आ गया, टेन और कोट का हमें पता है टेन क्या होता है, one plus sine square A upon में कोस स्क्वायर ए। यहाँ पे स्क्वायर है तो स्क्वायर साथ में लेके चलेंगे, अपॉन में वन। यहाँ पे क्या आ जाएगा, one plus cos square A by sine square A, यहाँ पे भी वन। अब इसको क्या करेंगे हम, एलसीएम ले लेंगे, एलसीएम लेते हैं, यहाँ पे क्या एलसीएम आ गया, कोस स्क्वायर ए। वन से डिवाइड किया कोस स्क्वायर ए को तो कोस स्क्वायर ए, और वन से मल्टीप्लाई किया तो cos square A plus cos square A को कोस स्क्वायर ए से डिवाइड किया तो वन, और यहाँ पे क्या आ जाएगा साइन स्क्वायर ए अपॉन में, यहाँ पे एलसीएम लेते हैं, इनका एलसीएम आएगा बेटा क्या आएगा साइन स्क्वायर ए, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा हमारा sine square A plus cos square A. I hope ये चीज़ आपको क्लियर है यहाँ पे। अब cos square A plus sine square A किसके इक्वल होता है हमारा वन के, ये देखा है sine square A plus cos square A किसके इक्वल होता है वन के। तो यहाँ से नेक्स्ट स्टेप जो आएगा cos square A plus sine square A क्या लिख देंगे one by cos square A upon में sine square A plus cos square A क्या हो गया यहाँ पे one by sine square A. अब इसको क्या करना है, इसको ऊपर लेके जाएंगे तो क्या आ जाएगा हमारा one by sine square A है तो क्या हो जाएगा sine square A by one into में ये एज इट इज रहेगा one by cos square A. इस तरीके से लिखा जाता है बेटा। ये मैंने थोड़ा सा सिंप्लीफाई करके लिख दिया कि कई बार कंफ्यूजन होती है बच्चों को, डायरेक्ट लिख देते हैं cos square A by sine square A, नहीं दोनों वन बाय में है तो इसको ऊपर लेके जाएंगे तो ये sine square A by one हो जाएगा। मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या आ गया sine square A by cos square A, और साइन बाय कोस किसके इक्वल होता है टेन के, तो यहाँ पे आंसर जो आ गया हमारा क्या आ गया टेन स्क्वायर ए के। तो अब आंसर देख लेंगे हमारा कौन सा ऑप्शन ठीक है, डी ऑप्शन जो है वो क्या है हमारा करेक्ट, तो D is correct. I hope ये पार्ट भी आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा, आपको ट्रिक भी पता लग गई होगी कि किस तरीके से हम अपने क्वेश्चंस को सिंप्लीफाई करना है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव जो है वो नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सेम ट्रिक वहीं वहाँ पे भी फॉलो करेंगे और क्वेश्चंस को सिंप्लीफाई करेंगे। अगर बेटा आपको अच्छे से वीडियोस अच्छी लगती हैं, अच्छे से क्वेश्चन समझ में आते हैं तो लाइक ज़रूर करें, अच्छा सा कमेंट करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। Thank you students for watching this video, thanks.